आज देसी चिकन और आलू का थालन बना रही हूँ तो इसके लिए सोचा आप से शेयर करूँ वीडियो तो वीडियो को एंड तक दिखेगा लाइक कमें किजिएगा नहीं आने माले सब्सक्राइब करें तो बाल एकन को प्रेस करें तो किसी भी वीडियो को नोस्फिकेशन न को अंदू झाँ, तो यह जाए तो मैंने आदा कभी लिया है और देसी चिकन बना रही हूं मैं ज़र्ण आर्छा निए जया है जो, तो मैं पर लैसनां का पेस्ट में करूं ली पहले अधर लिला गाली तो पहले। जाने देश के नहीं पर यहां पर एक खानी के चमाच इह मेरे पास लैसन अद्रग का पेस्ट को हलका साथे कर लेंगे ताके कच्छी मेरे खत्म हो जाए अच्छी यहां पर मैंने तकरीबन दो दद बड़े साइस की प्यास और हरी मिर्चे हैं ती ती चार मेरे पास उसका मेरे पेस्ट बनाया हुआ है जो के मैं इसमें अब शामिल कर आधे जाता है तो लैसन अद्रग को पहले फ्राइ किया जाता है ताके उनकी कच्छी मेरे खत्म हो जाए तो हम प्यास को भी अच्छा सा फ्राइ करते हैं साथ साथ इंग्रिडियंस आपको बताती रहूंगी आपने साथ साथ रहना है एंड तक वीडियो को देखना है और प्यास को फ्राइ करते हुए तक लिए पांच मिनट हो गए है अलम्दोलिला अब इसका तलर भी चेंज हो गया है और प्यास काफ़ हट्टेक हमारी हो गी है अब इसमें जो हमारे पास चिकन है ये डाल देते हैं बुष्मिलर मानाहीम और इसको दो तीन मिनट तक प्राइ क और आब हम अनगे तरह का दो नमक लिया है एक खाने का चमच और आप अपनी मर्जी से ले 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 अडिशाय का चमच यह अदी चाहि चमच ले यहाँ चाहि मसाला मैं अब भी थोड़ा डालूंगी और बार में भी डालेंगी इससे टेस्ट बहुत अच्छा एगा आद चिकन को भूनेंगे, अच्छा सा, तक तीन मिनट भूनेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी क्या करना है, और चिकन को भी हमने भून लिया है, देखिए इसका भी अलग होने लगा है, लेकिन अभी मुकमल तो नहीं है भूना, तो अभी हमें इसमें टिमाटर का बना लिया था, और ये मेरे इसमें शामिल कर दिया है, और अब भूनना शुरू करेंगे टिमाटरों के साथ, जब तक टिमाटर का पानी हो जाता है, हम इसको भूनेंगे, देशी चिकन को गलने में थोड़ा टाइम लगता है, आम चिकन से ज्यादा, लेकिन ये फाइदा म अब भूनाई की है, देखें के टिमाटरों का पानी खुष्ट हो गया है, और अब मैं इसमें थोड़ा से पानी राल कर, और कुकर का धकर नगा दूँगी, तक चिकन अच्छा साथ मिनिट के लिए, तक चिकन अच्छा सा गल जाए, मैंने आपको बताया, कि देशी चिकन अब अच्छा से नहीं करता है, तो मैं इस पे तकरीबन एक गिलास पानी जालकर, मैं इसको पकने के लिए रख रही हूं, कुकर का धकल नगा, अच्छा जी तकरीबन 6-7 मिनिट के बाद में ने खुला है, और अलम दूरीला चिकन गल चुका है, अब यह देखें, इसकी अबंगकर अबयों है, और एक यह दोदा और खुणा जाएं यहां अपर है ग्तार, और पर यह दोदा बह्याँ अदे , तो हml वूट दा से के लिए कटाथी इसके मिना मैं चालत करते हैं, और यहां पर रूर्दा पर यहां पर है जिए रहा है और यहां और आपने पर आप पानी लगाओंगी इस वक्त इतना के मुझे ग्रेवी चाहिए और आलू भी गल जाए इसमें तो आपने भी इतना ही पानी शामिल करना है मैं तकरीबन एक ग्लास पानी शामिल करूंगी ताके मैं अगर दुबारा कुकर का ढगन बंद करती हूँ तो पानी थोड़ा सा सूखेगा क्योंके आलू भी गलेंगे इसमें तो और बाकी जो चाहिए होगा हो मुझे ग्रेवी चाहिए होगी तो मैं आप से मिलती हूँ तकर अगर मसाला चेड़क देंगे थोड़ा सा और नमक भी आप चेक कर सकते हैं और गरमसाला जो है वह मैं चेड़क रही हूँ इसके ओपर और एक मिनिट के लिए मैं इसका धकन बंद करूंगी ताके खुश्बू जो है इसके अंदर चलिजए हरा धनिया भी चेड़क रही साथ में और इसको एक मिनिट के लिए डिपदर लखोंगी और उसके बार जो है मैं आपको इसकी फाइनल लुक तिखाती हूँ अलहम्दुलिला जी बहुत मज़िदार हमारा अलू शोरबा जो है देसी मुर्व का तयार हुआ है तो अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ और अगले वीडियो तक के लिए जाज़त दीजिए अल्ला हाफिज